हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास 12 का मैथ चैप्टर 4 determinants एक्सरसाइज 4.2 का क्वेश्चन नंबर आज हम लोग 1 देखेंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1 क्या है। Using the property of determinants and without expanding prove that. देखिए हम लोग इसको कैसे करना है, कैसे सॉल्व करेंगे। हम लोग को किसका यूज करने कह रहा है, determinants का यूज करने कह रहा है। तो चलिए देखते हैं इसका सॉल्यूशन कैसे होगा। बहुत ईजी है, हम लोग ने पढ़ा है, Introduction में आपको बता चुका हूं मैं इन टाइप के क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे। अगर आपने Introduction नहीं देखा है एक्सरसाइज 4.2 का, तो सबसे पहले आप Introduction देखिए 4.2 का, और उसके बाद में आप इन, इन क्वेश्चन को सॉल्व करें तो आपसे क्या होगा, बहुत इजीली बन जाएगा। बहुत इजी क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं इसको हम लोग कैसे, एक बार मैं आपके लिए लिख देता हूँ। क्या हम लोग का x y z, फिर क्या हम लोग का ए बी, फिर क्या हम लोग का C, x plus A y plus A Z plus C. हम लोग को प्रूफ क्या करना है, जीरो के इक्वल प्रूफ करना है। तो कैसे करेंगे चलिए देखते हैं क्या हो जाएगा हम लोग का। यहाँ पे ध्यान से देखिए, हम लोग प्रॉपर्टी लगा रहे हैं x y z, फिर a b c, यहाँ पे क्या हो जाएगा x y z. हम लोग इसको एक बार ऐसे लिख सकते हैं, फिर प्लस, फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, मैंने आपको बताया था हम लोग ऐसा रहता है तो हम लोग इसको ऐसा लिख सकते हैं x y z a b, फिर क्या हम लोग का सी, तो सी लिखेंगे। उसके बाद हम लोग का क्या है, यहाँ पे देखिए एक बार x y z तो हम लोग लिख लेते हैं। आप यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे क्या होगा हम लोग का बी होगा। यहाँ पे हम लोग क्वेश्चन में थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ पे क्या होगा क्वेश्चन में हम लोग का बी होगा, यहाँ पे बी होगा, हम लोग का यहाँ पे बी होगा, यहाँ पे हम लोग का थोड़ा सा मिस्टेक क्वेश्चन बी कर देंगे। अब चलिए अब इसको सॉल्व करेंगे, क्या हो जाएगा हम लोग का, यहाँ पे देखेंगे हम लोग a b c, अब हम लोग का ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, देखिए हम लोग का आइडेंटिकल आ गया। मैंने आपको बताया था जब भी हम लोग का आइडेंटिकल आता है तो हम लोग का क्या होता है, उसका वैल्यू क्या आता है, हम लोग का जीरो आता है। हम लोग ने पढ़ा था, देखिए x y z x y z तो जीरो प्लस यहाँ पे देखिए A B C A B C, हम लोग क्या हो जाएगा जीरो, तो कितना आ गया हम लोग का आंसर जीरो। हम लोग ने प्रूफ कर दिया, ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। हम लोग को जीरो प्रूफ करना था, मैंने यहाँ पे जीरो प्रूफ कर दिया। तो यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा था, यहाँ पे बस क्या होता है, यहाँ पे बी होता है, मैंने ए लिख दिया था, यहाँ पे क्या होता है बी, ठीक है, बाकी सब ठीक है। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.